नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूट्यूब चैनल जैनल की पिश्टोन ग्राफिय में तो फ्रेंड से आज की जो डिक्टेशन रहेगी वह लेशन 2526 के डिक्टेशन रहेगी और यह सो सब्द परती मिनाट की स्पीड से होगी ठीक है दोस्तों आपको स्क्रीन पे इसकी जो है आउटलाइन से दिख्री होंगी और इसकी पिडियाप आपको अमारे टेलिक्राम चैनल पर मिल जाएगी जिसका लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में दे दिया गया है ठीक दोस्तों और यह दियाप चैनल पर नहीं हो तो चैनलों को सब्स्क्राइब और सेर कि है अब संगर्ष अथवा विरोध का समय नहीं रहा आज का समय ठोस रचनात्मक कार्य का समय है मैं जानता हूं संगर्ष करना कठिन है परन्तु उसी एकाग्रता से रचनात्मक कार्य करना उससे भी कहीं अधिक कठिन है यह भी इसपष्ट है कि संगर्ष के बाद यदी र रचनात्मक कार्य नहीं होता तो संगर्ष की उपादयता ही लुप्त हो जाती है और जो सफलता प्राप्त की गई हो उसकी सार्थकता संकट में पढ़ जाती है। इसी लिए रचनात्मक कार्य के समय को वास्तविक परिक्षा का समय माना जाता है जिसमें उन सभी सिध्धान्तों, उद्देश्यों और आदर्सों की पूरी परक्ष होती है जिनका सहारा लेकर संगर्ष को जीवित रखा गया हो हिंदी के हिथेशियों और साहित्य सेवियों के लिए अब यही समय है मैं कह सकता हूँ की सायद पहले कभी उन पर इतना गंभीर दायत्व नहीं आया था जितना की अब हिंदी के राष्ट्र भासा बनने से आया है समस्त राष्ट्र ने सर्व सम्मती से हिंदी भासा का जो मान किया है और हमारे समीधान ने उसे जो इस्थान दिया है वह हम सब के लिए एक सदभावनापून चुनोती के समान है यह निर्णे एक परकार से सभी हिंदी भासियों और साहित्तिक्यों में विश्वास के प्रस्ताव के समान है इस आदर को हम कैसे निभाएं जिससे विभिन प्रादेशिक भासाओं के बोलने वाले प्रतिनिधियों द्वारा किये गए उक्त निर्णे के ओचित्ते को सिद्ध कर सके यह एक गंभीर प्रेश्ण है जिस पर सभी हिंदी सेवियों को विचार करना चाहिए हिंदी साहित्ते सम्मेलन बहुत बड़ी संस्ता है जिसके निर्मान में इस देश के अनेकों यसस्वी विद्वानों और देश भक्तों ने योग दिया है मैं समझता हूँ कि यद्धपी सम्मेलन की स्थापना हिंदी के प्रचारार्थ हुई थी इसे हिंदी बासी छेत्रों में प्रादेशिक भासाओं के प्रचार का कार्य भी अपने हाथ में ले लेना चाहिए इससे एक और हिंदी और दूसरी भासाओं में पारस्परिक आदान प्रदान बढ़ेगा और दूसरी और सम्मेलन का आधार भी अधिक व्यापक हो जाएगा मेरे विचार से यहे कार्य राष्ट्रिय साहिते हिंदी भासा और हिंदी साहिते सम्मेलन तेनों के हित की द्रश्टी से उचित होगा बिहार हिंदी साहिते सम्मेलन ने जिसके रजत जयन्ती समारों के उदगाठन के लिए आपने मुझे आमंत्रित करने की क्रिपा की है पचीस वर्सों से भी अधिक समय पूर्व सार्वजनिक कार्य छेतर में पदारपन किया था इस राज्य के सभी लोग सम्मेलन की इस राज्य के साहिते सेवियों को और अधिक बल देगा जिससे वे साहिते की सम्रद्दी द्वारा और हिंदी तथा ए हिंदी प्रदेसों के बीज पूर्ण सदभावना का वातावरन तयार करके इस राज्य के लोगों की ही नहीं बलकि देश भर की सेवा कर सकेंगे मेरे विचार से हिंदी साहिते की स्रीवर्दी करके और सभी बासाबासियों के साथ सदभावना पूर्ण सम्मंद बनाए रखकर हम अपने करतव्य का पालन कर सकते हैं कम से कम इस ओर सबका ध्यान आक्रष्ट हो चुका है पेराचेंज बहनों सिक्षा संस्थाओं से जब कभी भी मुझे बुलावा आता है तो मैं वहां जाने से इनकार नहीं कर पाता क्योंकि सिक्षा संस्थाओं से मेरा आरंब से ही कुछ ने कुछ समंद रहा है और सिक्षा सास्तर में भी मेरी पहले से काफी रूची रही है अतेव मुझे जब आपका निमंत्रन मिला मैंने उसे बड़े हर्स के साथ सिविकार किया और मुझे अत्यंत प्रसन्नता है कि आज मैं यहां आ सका आप सब बड़ी सोभागय सालीनी है कि आप इस कन्या महाविद्दाले में सिख्षा पा रही है क्योंकि इस महाविद्दाले का इस राज्ये में अपना एक विशेश मेत्व है और इसका इतिहास नारी जागरती तथा उन्नती का इतिहास है इसकी स्थापना कुछ आदर्सों को लेकर एवं नारी जागरती तथा राष्ट्रिय उन्नती की पुनित भावनाओं से प्रेरित होकर आज से बहुत साल पहले एक ऐसे सच्चे समाज सुधारक के द्वारा हुई थी जिनके रिधे में मुख्यते नारी जाती के प्रती विशेज गोरव और महान आदर था आप सबको मालूम ही होगा कि हमारे देश में दो परकार की सिक्षा संस्थाएं विद्यमान है एक तो वे जो अंगरेजी सासको द्वारा अपने उद्देश्यों की पूर्ती के लिए इस्तापित की गई थी और दूसरी वे जो स्वतंत्र रूप से राष्ट्र प्रेमियों द्वारा राष्ट्रिये भावनाओं से ओत्प्रोत होकर अपने देश की संस्कृती एवं सब्वेथा को पुनर जीवित एवं पुने इस्तापित करने के उद्देशे से इस्तापित की गई थी आपका यह कन्या महाविद्दाले भी लगबग इनी पवित्र भावनाओं से प्रेरित होकर बहुत साल पहले इस्तापित किया गया था और आपके लिए यह बड़े सोभाग्य की बात है कि आप में से कुछ आज इस विद्दाले में अपनी सिक्षा समाप्त कर प्रवेस करने जा रही है उच्च सिक्षा प्राप्ती की उपाधी जो आपको मिल चुकी है आपकी एक अमूल निधी है जिससे आपकी गुरूता और भी बढ़ती है आप में से जो आज प्रमान पत्र लेकर जा रही है वे इस विद्दाले के सीमित दायरे में से निकल कर जीवन के विसाल प्रांगन में करमठ कार्य छेत्र में प्रवेस कर रही है आपके कंधों पर जीवन का महत्व पूर्ण उत्तर दायित्व है और मुझे पूरा भरोसा है कि आप अपनी सिक्षा और अनुभव के बल और आधार पर उसे योग्यता पूर्वक संबाल सकने में सफल हो सकेंगी अब तक आपका विद्धारती जीवन रहा अब आगे आपका व्यावहारिक एवं किरियात्मक जीवन रहेगा और आपको अपने जीवन के कार्य छेत्र में अनेक समश्याओं का सामना करते हुए आगे बढ़ना है मुझे आसा है कि आपने यहां जो सिक्षा दिक्षा ग्रहन की उससे आप शक्ती और इस्फूर्ती ग्रहन कर स्वतंत्र देश की दायित्व पूर्ण नागरिकाओं की भाती उसे निभा सकेंगी यह सब आपके लिए तभी संभव होगा जब आप यह भली बाती समझ लेंगी की आपको अपने जीवन में क्या करना है आप सब यह भली बाती जानती ही होगी की प्राचीन काल में हमारे देश में इस्तरियों का कितना महत्व पूर्ण वें उतक्रिष्ट इस्थान रहा है इस्तरियों के इस्तरियों के इस्तरियों के लिए यह भी जानती जानती है